हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे सारे आईपीओ के बारे में। शुरू करते हैं Dee piping systems से। तो दोस्तों नया मेन बोर्ड आईपीओ है जिसका सेकंड डे आपको देखने को मिल जाएगा। एक बात ध्यान रखिएगा, इस आईपीओ का बस एक दिन और बचा है जो है कल का, यानी ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून का। दस रुपये की फेस वैल्यू है, वन नाइन्टी थ्री से टू जीरो थ्री का प्राइस बैंड है, सेवेंटी थ्री शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर चार सौ अट्ठारह करोड़ का दोस्तों ये आईपीओ है, जिसमें से तीन सौ पच्चीस करोड़ का फ्रेश इशू है, बचा हुआ बाकी का offer for sale ninety three crore rupees का। एम्प्लॉय के लिए डिस्काउंट रखा गया है करीबन नाइनटीन रुपीज़ पर शेयर का और बीएसई एनएसई दोनों पर आपको ये लिस्ट भी होता हुआ देखने को मिलने वाला है। देखिए अभी तक का जो सब्सक्रिप्शन निकल कर आया है इस इशू के अंदर, तो आप देख सकते हैं क्यूआईबी पोर्शन अभी तक चार परसेंट के आसपास सब्सक्राइब हुआ है। H N I portion eleven times हमको सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिल गया है, जिसमें big H N I category almost ग्यारह गुना और small H N I category बारह गुना। वहीं रिटेल कैटेगरी भी पीछे नहीं है, five point six two times and total मिलाकर five point three five times ये जो इशू है वो अभी तक सब्सक्राइब होने में कामयाब हो गया। तो हम कह सकते हैं काफ़ी अच्छा सब्सक्रिप्शन अभी तक इस इशू में निकल कर आ रहा है। इसके बाद दोस्तों आता है Aasan loans या फिर Akme fintrade. तो ये भी आईपीओ का सेकंड है और याद रखिएगा ये भी कल क्लोज हो जाएगा। तो अभी आपके पास दो दिन बचे हुए हैं, आज का और कल का। दस रुपये की फेस वैल्यू है, हंड्रेड एंड फोर्टीन से हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ का प्राइस बैंड है, वन ट्वेंटी फाइव शेयर्स का लॉट साइज है, एक सौ बत्तीस करोड़ का आईपीओ है, जिसमें से पूरा का पूरा फ्रेश इशू है और बीएसई एनएसई दोनों पर आपको ये लिस्ट भी होता हुआ देखने को मिलेगा। जो अभी तक का सब्सक्रिप्शन देखा गया है वो आप देखेंगे तो कुल मिलाकर क्यूआईबी पोर्शन तीन परसेंट के आसपास सब्सक्राइब हुआ है। एच एन आई पोर्शन यहाँ पर भी ग्यारह गुना सब्सक्राइब हो चुका है, इसमें big H N I portion नौ गुना और small H N I portion fifteen times. Retail category नौ गुना तक दोस्तों बढ़ती हुई नजर आ गई है और जो एम्प्लॉय कैटेगरी है वो भी क्लोज टू वन टाइम्स हमको सब्सक्राइब होती हुई देखने को मिल रही है। कुल मिलाकर six point five eight times के आसपास अभी तक की जो इशू है वो सब्सक्राइब होने में कामयाब हो गया। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर भी जो सब्सक्रिप्शन निकल कर आ रहा है वो डेफिनेटली बढ़िया है, वहाँ पर कोई दिक्कत ऐसा हमको देखने को नहीं मिल रही है। इसके बाद दोस्तों जो इशू आता है वो है Stanley lifestyles का। जी हाँ, ये भी एक नया मेन बोर्ड आईपीओ है जो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून से ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून के बीच में ओपन होगा। ये बात ध्यान रखिएगा, ट्वेंटी जून यानी आज दोस्तों इस इशू का हमको क्या निकल कर आएगा, anchor book, right. Anchor book हमको पता लगेगी कि कौन कौन से एंकर इन्वेस्टर्स है जो पैसा डाल रहे हैं। बाकी दो रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी वन से three hundred and sixty nine rupees का प्राइस बैंड है, फोर्टी शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर दोस्तों five hundred and thirty seven crore का आईपीओ है, जिसमें से दो सौ करोड़ का फ्रेश इशू है और बचा हुआ बाकी का ऑफर फॉर सेल आपको देखने को मिल जाएगा, यानी थ्री थर्टी सेवन करोड़ का ऑफर फॉर सेल है बीएसई एनएसई दोनों पर, यह आपको लिस्ट भी होता हुआ देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों जो नया आईपीओ आता है वो है कब से पच्चीस जून से सत्ताईस जून के बीच में, जिसका नाम है Allied Blenders. जी हाँ, Allied Blenders ओपन होने वाला है और सारी डिटेल्स रिलीज कर दी गई है। दो रुपये की फेस वैल्यू है, टू सिक्सटी सेवन से टू एटी वन का प्राइस बैंड है, फिफ्टी थ्री शेयर्स का लॉट साइज है, फिफ्टीन हंड्रेड करोड़ का आईपीओ है, जिसमें से फ्रेश इशू है करीबन थाउजेंड करोड़ का और बचाव बाकी का ऑफर फॉर सेल है पाँच सौ करोड़ का। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ पर शेयर का डिस्काउंट भी रखा है और बीएसई एनएसई दोनों पर आपको लिस्ट तो होता हुआ देखने को मिलेगा ही। फिफ्टी परसेंट दोस्तों इसके अंदर रिजर्वेशन रखा गया है for the QIB category, retail के लिए पैंतीस परसेंट और एचएनआई के लिए फिफ्टीन परसेंट रिजर्वेशन जो है वो बेसिकली रखा गया है।
तो ये भी देखिए काफ़ी एक्शन में रहता हुआ देखने को मिलेगा no doubt but let's see कितना यहाँ पर दोस्तों सब्सक्रिप्शन आता है। बट ये बात ज़रूर है कि देखिए अच्छा इशू रह सकता है इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस है। और अपने आप में हम कह सकते हैं काफ़ी समय बाद इतना बड़ा आईपीओ आ रहा है पंद्रह सौ करोड़ का। हाल फ़िलहाल में अगर आप देखेंगे तो लेस देन फाइव हंड्रेड करोड़ ऐसे इशू आ रहे हैं। इसके बाद दोस्तों 26 तारीख से भी एक और नया मेन बोर्ड आईपीओ बनाने वाला है, जिसका नाम है व्रज आयरन एंड स्टील। जी हाँ छब्बीस से अट्ठाईस जून के बीच में नया मेन बोर्ड आईपीओ ओपन होगा, दस रुपये की फेस वैल्यू है। 195 से 207 का प्राइस बैंड है 72 शेयर्स का लॉट साइज़ है 171 करोड़ का ये आईपीओ है, पूरा का पूरा फ्रेश इशू है बीएसई एनएसई दोनों पर लिस्ट भी होगा। 50 परसेंट इसके अंदर रिजर्वेशन क्यूआईबी कैटेगरी के लिए है 35 परसेंट रिटेलर्स के लिए और 15 परसेंट एच कैटेगरी के लिए रिजर्वेशन रखा गया है। अब बात करते हैं दोस्तों ग्रे मार्केट के ऊपर तो देखिए इसमें सबसे पहले व्रज आयरन ही आता है, जिसकी ग्रे मार्केट स्टार्ट हो चुकी है ऑलमोस्ट दस परसेंट के आसपास हमको करंट ग्रे मार्केट चलती हुई देखने को मिल रही है तो बढ़िया है। अब ये देखते हैं कि यहाँ से कितना बढ़ पाती है, कितना टिक पाती है, देखने वाली बात होगी, क्योंकि अभी तो शुरुआत हुई है ग्रे मार्केट की। नेक्स्ट आता है दोस्तों पेट्रो कार्बन, एक एनएससी एसएमई इशू है जो वन सेवेंटी वन रुपीज़ का है। सेवेंटी फाइव रुपीज़ का करंट प्रीमियम यानी ऑलमोस्ट फोर्टी थ्री परसेंट का प्रीमियम है। एक सौ तेरह करोड़ का इस इशू का साइज़ है और पच्चीस जून से सत्ताईस जून के बीच में नया एसएमई इशू ओपन होने वाला है। नेक्स्ट दोस्तों जो इशू आता है तो वो है द मनी फेयर, एक एनएससी एसएमई इशू। अगेन ये भी दोस्तों कब से ओपन होगा? पच्चीस जून से सत्ताईस जून के बीच में। सेवेंटी सेवन रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, अट्ठारह रुपये का प्रीमियम है, ऑलमोस्ट तेईस परसेंट का प्रीमियम आप कह सकते हैं। तेईस करोड़ का इस इशू का साइज़ है। नेक्स्ट आता है डिवाइन पावर, एक एनएससी एसएमई इशू जिसका ओपनिंग होने वाला है फ्रॉम ट्वेंटी फिफ्थ जून। चालीस रुपये का प्राइस बैंड है, तीस रुपये का प्रीमियम है, सेवेंटी फाइव परसेंट का ओवरऑल हमको प्रीमियम देखने को मिल रहा है, तो अपने आप में दमदार प्रीमियम है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाईस करोड़ का इस इशू का साइज है और जैसा आता है पच्चीस जून से ओपन हो जाएगा सत्ताईस जून तक। नेक्स्ट आता है दोस्तों शिवालिक पावर कंट्रोल, एक एनएससी एसएमई इशू जो यहाँ पर दोस्तों ओपन होने वाला है कब से? चौबीस जून से छब्बीस जून के बीच में। जी हाँ, चौबीस से छब्बीस जून के बीच में एक्शन में रहेगा। सौ रुपये का इसका प्राइस बैंड है, एक सौ पचपन रुपये का प्रीमियम है, एक सौ पचपन परसेंट का इसलिए प्रीमियम हो जाता है। बाकी सिक्सटी फोर करोड़ का इशू का साइज है और चौबीस जून से छब्बीस जून तक एक्शन में रहेगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों साइलवान प्लाईबोर्ड, एक एनएससी एसएमई इशू जो फिफ्टी फाइव रुपीज़ का है, फिफ्टीन रुपीज़ का इसका प्रीमियम है, twenty seven point two seven percent का प्रीमियम करंटली देखने को मिल रहा है, twenty eight point zero five crore का इस आईपीओ का साइज है और ये दोस्तों चौबीस जून से छब्बीस जून के बीच में एक्शन में रहेगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों यहाँ पर मैसन इंफ्राटेक, एक एनएससी एसएमई इशू है जो ओपन होगा from twenty fourth of June to twenty six of June. Sixty four rupees का प्राइस बैंड है बट कोई ग्रे मार्केट नहीं है, थर्टी करोड़ का इस इशू का साइज है। नेक्स्ट दोस्तों जो इशू आता है वो है Visaman global sales, forty three rupees का इसका प्राइस बैंड है इस एसएमई इशू का, सिक्सटीन करोड़ का आईपीओ का साइज आपको देखने को मिल जाएगा। चौबीस से छब्बीस जून के बीच में ये भी ओपन होगा बट कोई ग्रे मार्केट नहीं है। Stanley lifestyle IPO की ग्रे मार्केट अगर आप देखेंगे तो डेफिनेटली बढ़ती हुई देखने को मिल रही है, करीबन forty two point eight two percent currently हो चुकी है। थ्री सिक्सटी नाइन रुपीज़ का प्राइस बैंड के सामने आप देख सकते हैं प्रीमियम तो बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, एक अच्छी बात है। नेक्स्ट आता है दोस्तों मेडिकेम एंड ऑर्गेनिक्स, एक एनएससी एसएमई इशू जो ओपन होने वाला है फ्रॉम ट्वेंटी फर्स्ट यानी टुमारो। थर्टी फोर रुपीज़ का प्राइस बैंड है, साठ रुपये का प्रीमियम है, वन सेवेंटी सिक्स परसेंट का करंट प्रीमियम देखने को मिल रहा है। बाकी दस करोड़ का इशू का साइज है, यानी काफी छोटा आईपीओ है बट एक्शन में रहेगा कल से ये पच्चीस जून तक। नेक्स्ट दोस्तों जो इशू आता है वो है एन न्यूट्रिका जो आज से ओपन हुआ है, एक B S C S M E issue है जो आज से ओपन हो गया है, बल्कि चौबीस जून तक ओपन रहेगा, अभी तक two point four four time subscribe भी हो चुका है। फिफ्टी फोर रुपीज़ का प्राइस के सामने वन ट्वेंटी नाइन परसेंट का premium, thirty four point eight three crore का इस इशू का साइज है।
नेक्स्ट आता है विनी इमिग्रेशन, एक एनएससी एससी में इशू जो भी दोस्तों ओपन हुआ है फ्रॉम टुडे और ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून तक ओपन रहेगा। सिर्फ नौ करोड़ का इशू का साइज है, लेकिन अभी तक one point four four time subscribe हो चुका है। वन फोर्टी रुपीज़ के प्राइस के सामने फोर्टी सिक्स परसेंट का प्रीमियम इशू का आपको देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट आता है जी ई एम एनवायरो, एक बी एस सी एस सी में इशू है दोस्तों जो ओपन हो चुका है, कब से आ, हो गया था कल ही है बाकी, लेकिन इक्कीस जून तक ओपन रहेगा। सेवेंटी फाइव रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड और नाइन्टी फोर परसेंट का प्रीमियम है, तो अपने आप में देखिए दमदार प्रीमियम देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट आता है Dee development engineers, एक और नया दोस्तों मतलब मेन बोर्ड आईपीओ जिसका सेकंड है, लेकिन ग्रे मार्केट आप देख सकते हैं पचास परसेंट तक हमको टच करती हुई देखने को मिलने वाली, तो अपने आप में प्रीमियम तो जोरदार है। बट कितना देखें यहाँ पर सब्सक्रिप्शन आएगा, ये वा, ये वाली बात इंपॉर्टेंट होगी, बिकॉज अलॉटमेंट मिलना डेफिनेटली टफ हो जाता है जब ज़्यादा सब्सक्रिप्शन आता है। बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप लगाते जाइए, हो सकता है कि आपका लक इस बार खुल जाए। नेक्स्ट दोस्तों जो इशू आता है वो है डललेक्स टॉप सरफेस, एक एनएससी एससी में इशू जिसका प्राइस बैंड है सिक्सटी एट रुपीज़ का, सिक्सटी फोर परसेंट का प्रीमियम चलता हुआ नजर आ रहा है। बाकी ये इशू भी दोस्तों इक्कीस जून तक यानी कल तक ओपन रहेगा। फोर्टी करोड़ का इस इशू का साइज है। नेक्स्ट आता है फैल्कन टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट्स, एक एनएससी एसएमई इशू जिसका प्राइस बैंड है दोस्तों नाइन्टी टू रुपीज़ का, पच्चीस परसेंट का प्रीमियम है। ये भी इशू दोस्तों बन जाएगा कल यानी ट्वेंटी फर्स्ट को, थर्टीन पॉइंट सिक्स नाइन करोड़ का इशू का साइज है। नेक्स्ट आता है Aasan loans, एक नया मेन बोर्ड आईपीओ जिसका सेकंड है, आज आपको पता ही है। बाकी फोर्टी परसेंट का प्रीमियम यहाँ पर भी चल रहा है। करंट प्रीमियम हम कह सकते हैं बिल्कुल कायम है, कोई प्रीमियम में ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिल रहा है। अब देखते हैं कितना सब्सक्रिप्शन यहाँ पर आज के दिन रिसीव होता है, बट नो डाउट इशू को बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। बाकी दोस्तों जी पी एस सोलह जो कल बंद हुआ, इसका अलॉटमेंट आ जाने वाला है। वन नाइन्टी वन परसेंट का प्रीमियम चल रहा है, तो बस प्रे करिए कि आपको अलॉटमेंट मिल जाए। बाकी यूनाइटेड कॉफ टैप का प्रीमियम पंद्रह परसेंट पर आ चुका है, तो यहाँ पर हमको प्रीमियम जितना कल था वैसे तो देखा जाए तो उतना ही है, बट सब्सक्रिप्शन यहाँ पर अच्छा निकल कर आया था, तो उसके मुकाबले प्रीमियम ना बढ़ना ये थोड़ा सा चिंता वाली बात है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े आप लोग सब्सक्राइब कर देना, एंड डेफिनेटली आईपीओ से रिलेटेड आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, तो बस चैनल से जुड़े रहिए। Thank you friends for watching this video.